यूपी की गवर्नर आनंदीबेन पटेल आज उस बंगले को देखने आ रही हैं जिसमें सदी के महानायक अमिताभ बच्चन का बचपना गुजरा था। Prayagraj के सिविल लाइंस इलाके के क्लाइव रोड पर यह बंगला है और बंगला का जो ट्रस्ट है और उस ट्रस्ट के सचिव के के पांडे जी हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। बताइए, इस बंगले से अमिताभ बच्चन का किस तरीके का रिश्ता रहा है?
अमिताभ बच्चन का बच बचपन में इनकी एट्थ तक की पढ़ाई बॉयज हाई स्कूल से हुई। वो इसी बंगले में रहते थे। उनके पिताजी माने जाने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे। उनके उनके टाइम में वो पूरा उन्होंने बहुत सारा जीवन अपना हरिवंश राय बच्चन जी ने यहाँ व्यतीत किया और उनके दोनों बच्चे उनकी शिक्षा बॉयज हाई स्कूल से हुई। उसके बाद वो लोग देहरादून और जहाँ जहाँ भी है उन लोगों ने अपनी शिक्षा प्राप्त की।
अच्छा, अमिताभ बच्चन अक्सर इस बंगले का जिक्र करते हैं, क्या खासियत थी, क्या कहकर अमिताभ बच्चन बुलाते हैं इस बंगले को?
अमिताभ बच्चन जी का बचपन में कोई भी व्यक्ति कहीं पर रहता है तो उसका उस स्थान से लगाव होता है। वही चीज़ अमिताभ बच्चन जी के साथ भी है। और अमिताभ बच्चन और उनके परिवार का सभी का इस बंगले से बहुत ही जुड़ाव लगाव रहा है। हाँ, और ये फूलों वाले बंगले के नाम से जाना जाता है क्योंकि बंगले के मालिक श्री पंडित श्री शंकर तिवारी फूलों के बहुत शौकीन थे। उनके टाइम में पूरे बंगले में हर साल फूलों की पार्टी होती थी, जिसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट व शहर के गणमान्य लोग, सभी गणमान्य लोग और इलाहाबाद हाई कोर्ट के लगभग 90% जजेज, बड़े वकील और माने जाने सभी लोग यहाँ पर आते हैं, आ, आते थे और पूरा पूरा बंगला फूलों से भरा रहता था। यहाँ पर सात आठ हज़ार गमले उस समय मतलब लगते थे, मतलब पूरे तैयार होते थे इनके तिवारी जी के समय में।
अच्छा, जब अमिताभ बच्चन चुनाव लड़ रहे थे यहाँ पर, तब भी यहाँ पर कई बार आए थे।
लगभग
उनके बेटे अभिषेक और बहू ऐश्वर्या भी अभी कुछ दिन पहले बाहर से देखने आई थी। किस तरीके से यादें जुड़ी हैं, क्या क्या चुनाव के दौरान क्या हुआ और उनके बेटे बहू कब आए, क्या रहा?
बेटे बहू सही, ये तथ्य सही है कि उनके बेटे बहू आए थे, लेकिन आने के इसमें ये हुआ जब वो आए और बिना कोई समय लिए आए हुए थे और मैं कोर्ट के लिए तैयार था, मैं मैं जा रहा था कोर्ट। उस समय हम देखा कि गेट पर भीड़ भीड़ लगी थी, काफ़ी भीड़ इकट्ठा थी, तो हमें लगा कि आ, कुछ एक्सीडेंट हो गया, क्या हो गया, तो हम पर्पजली वहाँ पर गए क्योंकि हमारे बहुत डायरेक्शन के मुकदमे लगे हुए थे जिसको मैं टाल नहीं सकता था, इसलिए हमको समय नहीं था। तो हम बंगला उस समय तुरंत इमीडिएट उनके समय पर दिखाने के लिए असमर्थ थे, इस कारण से उसको उस समय उनको नहीं दिखा सके और वो लोग वापस चले गए। मैंने उनसे कहा था कि अगर जब भी आपको देखना हो आप पहले टाइम लीजिए और समय लेने के बाद आप आइए, मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन इमीडिएट नहीं हो सकता, कोई कहीं पर व्यस्त है, कोई कहीं।
अच्छा, आज गवर्नर आ रही हैं जो है यहाँ पर और तकरीबन आधे घंटे तक यहाँ पर रहेंगे जो है वो, क्या उम्मीद करते हैं कि क्या कोई वो ऐलान कर सकती हैं, कोई घोषणा कर सकती हैं?
अब वो तो उनके ऊपर है, वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगी उसको हमें नहीं मालूम, वो जो उनको करना होगा वो करें। बट ये है कि उनका भाई वहाँ प्रशासन से कई जगह से रिक्वेस्ट आया कि वो इसको देखना चाहते हैं, आपका क्या विचार है। हम कहा नहीं ठीक है, अगर पहले से टाइम अपॉइंट है, ये सब चीज़ें हैं तो वो आएँ और इसको अपना देखें, हम उस समय रहेंगे, दिखवाएंगे।
तो बिल्कुल ये ट्रस्ट के सचिव के के पांडे जी हैं जो ये बता रहे हैं कि इस बंगले से अमिताभ बच्चन का, उनके परिवार का किस तरीके का संबंध रहा है। और आज गवर्नर आनंदीबेन पटेल आ रही हैं तो सभी को इस बात की उम्मीद है कि शायद वो अमिताभ बच्चन से जुड़ी हुई चीज़ों को लेकर कोई बड़ा अनाउंसमेंट भी कर सकती हैं। यूपी की गवर्नर आनंदीबेन पटेल आज सदी के महानायक अमिताभ बच्चन के उस बंगले को देखने आ रही हैं जहां पर उनका बचपना बीता था। Prayagraj के 17 नंबर क्लाइव रोड का ये बंगला है जिसे फूलों वाले बंगले के नाम से भी जाना जाता है। और आपको बता दें कि अमिताभ बच्चन बचपन में अपने पिता हरिवंश राय बच्चन समेत परिवार के दूसरे सदस्यों के साथ यहाँ पर रहते थे और ये जो पोर्शन है इसी पोर्शन में अमिताभ बच्चन परिवार वालों के साथ रहते थे। तो ये कई कमरे हैं, ये आपको बता दें कि देखिए ये जो है ये डाइनिंग रूम है, यहाँ पर हरिवंश राय बच्चन रहते थे जो है, और वो कविताएं लिखते थे, पढ़ाई कर, कर, कराते थे अपने बच्चों अमिताभ बच्चन और अजिताभ बच्चन को। और साथ-साथ ये एक डाइनिंग रूम है जहाँ सोफे वगैरह अब भी लगे हुए हैं जिसे आप देख सकते हैं। तो ABP Ganga एक्सक्लूसिवली आपको ये बंगले के जो कमरे हैं जहाँ पर अमिताभ बच्चन का बचपना बीता है वो आपको दिखा रहा है। पूर्व सांसद श्री शंकर तिवारी का ये बंगला है जहाँ अमिताभ बच्चन जो है का परिवार वो किराए पर रहता था। तो ये बंगला आप देख सकते हैं कि ये कमरा है, इससे सटा हुआ एक ये कमरा है जहाँ पर एक डाइनिंग टेबल लगी हुई है, पुराना फ्रिज रखा हुआ है। और आपको बता दें कि ये गैलरी है, गैलरी में तमाम जो है ये, ये श्री शंकर तिवारी जी जिनका ये बंगला है उनकी ये तस्वीर लगी हुई है। और ये गैलरी है, गैलरी में तमाम तस्वीरें लगी हुई हैं। ये तस्वीरें हम आपको दिखा देना चाहते हैं। ये तमाम बंगले से जुड़ी हुई जो यादें हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तमाम तस्वीरें जिसमें एक खास तस्वीर है जहाँ पर अमिताभ बच्चन इस बंगले के बाहर फोटो खिंचाते हुए दिखाई दे रहे हैं और संभवतः ये तब की फोटो है जब वो यहाँ पर आए हुए थे और लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे। और ये सामने आंगन है जहाँ पर वो खेलते थे जो है वो। और ये देखिए ये हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं जो कि बंगले का जो ट्रस्ट है, ट्रस्ट के जो सचिव हैं के के पांडे सर, उनसे हम बात कर लेते हैं और वो ये इस चीज़ को दिखाते हुए बंगले का ये जो हिस्सा है, जो कमरा है, उसे दिखाते हुए बताएंगे। सर ये बताइए कि क्या इसी पोर्शन में अमिताभ बच्चन का बचपना बीता है?
इस सिर्फ ये तीन कमरों में उनका जीवन बीता है, तीन कमरे में वो किराए पर थे।
तो बचपन में किस तरह यहाँ पर रहते थे और कितना लगाव उन्हें इस बंगले से अब भी है?
वर्तमान समय में वर्तमान समय क्या इस बंगले से लगाव उनका सदैव आज भी है, पहले भी था, वो है, रहा है, वो भाई हमें तो लगता ही रहेगा, उनके लाइफ टाइम तक तो है ही है। और बराबर जहाँ कहीं भी ऐसा आता है, इलाहाबाद की बात आती है तो कहीं ना कहीं घुमा फिरा के इस बंगले के भी जिक्र आ जाता है।
तो बिल्कुल आपको बता दें कि देखिए गवर्नर के आगमन के मद्देनज़र तमाम पुलिसकर्मियों की भी ड्यूटी यहाँ लगी हुई है, लेकिन इस बंगले का जो जुड़ाव है वो सदी के महानायक अमिताभ बच्चन से है। तो जो पुलिस के लोग हैं, जो बाकी लोग हैं, वो भी इस बंगले को निहार लेना चाहते हैं, यादगार तौर पे बना लेना चाहते हैं ताकि लोगों को बता सकें। कोई फ़ोटो खिंचा रहा, देखिए कुछ वकील साहिबान भी यहाँ पर आए हुए हैं। बताइए आपको क्या जानकारी है कि अमिताभ बच्चन का इस बंगले से किस तरीके का रिश्ता है?
नहीं, अमिताभ बच्चन का तो बहुत लगाव है यहाँ से, क्योंकि मैं इनका नेबर ही हूँ, मैं बगल में ही रहता हूँ और मेरे सीनियर यहाँ के ट्रस्टी और सचिव हैं, तो बड़ा लगाव है। हमेशा जब भी अमिताभ बच्चन आए हैं, कभी भी आए तो ज़रूर यहाँ आए। उनका इसको फूलों वाला बंगला बोला।
अभी कुछ दिनों पहले उन्होंने केबीसी के शो में भी इस बंगले का जिक्र किया था और कहा था कि फूलों वाला बंगला मुझे बार-बार याद आता है।
हाँ तो फूलों का यहाँ पूरा है ही अभी भी देख रहे हैं कि फूल फूल पौधे ही चारों ओर दिख रहे हैं। तो फूलों का बंगला का नाम से ही मशहूर था यहाँ। हर समय जब तिवारी जी रहते थे तो फूलों का कंपटीशन भी होता था। फूलों का ही हर चीज़।
तो जिन तीन जी जी
अमिताभ बच्चन यहाँ के B H S boys school के पढ़े हुए हैं, तो उनका बचपना यहाँ बीता और बहुत यादगार उनको है इस बंगले से, उनको बहुत प्रेम है। उनका बस चले तो अभी भी आके यहाँ रहने को तैयार हैं उनका।
तो बिल्कुल लोग ये बता रहे हैं, लेकिन आपको एक बार फिर से वो हम बंगले का जो तीन कमरा है जिसमें अमिताभ बच्चन और उनका परिवार रहता था, वो एक बार हम फिर से आपको दिखा देना चाहते हैं। देखिए ये एक कमरा इस तरफ है, ये बाईं तरफ है जिसमें ये रहते थे। ये dining room study room type से बनाया गया था ये कमरा, छोटा सा कमरा था जिसमें हरिवंश राय बच्चन जी रहते थे जो है, साथ ही अमिताभ और अजिताभ जो दोनों उनके बेटे थे उनको पढ़ाया करते थे इसी कमरे में। इसके साथ साथ ये दूसरा कमरा है जो कि डाइनिंग रूम के तौर पर है। ये कमरा आप देख सकते हैं, इसमें अभी भी पुराने मॉडल का ही पंखा लगा हुआ है, छत काफ़ी ऊंची है और अलग-अलग दरवाजे, अलग-अलग खिड़कियां लगी हुई हैं। और ये तीसरा कमरा है जो उस वक्त बेडरूम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। तो देखिए ये सिक्योरिटी के लोग हैं, जो सिक्योरिटी के लोग हैं वो जो पहले की पड़ताल होती है, छानबीन होती है, सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स होते हैं, वो कर लेना चाहते हैं क्योंकि गवर्नर आनंदीबेन पटेल को यहाँ पर आना है। तो अमिताभ बच्चन के तीन कमरों का वो हिस्सा हम आपको इस वक्त एक्सक्लूसिवली दिखा रहे हैं। और ये देखिए ये एक स्टोर रूम है जहाँ पर अब पुराने पंखे, एक बॉक्स और बाकी चीज़ें रखी गई थी। ये किचन है और संभवतः उस वक्त जो भी लोग रहे होंगी तो वहाँ पर जो है परिवार के लोग रहा करते थे। तो निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि गवर्नर आनंदीबेन पटेल आज जब Prayagraj आएंगी तो इस बंगले को देखने के लिए खास तौर पर आ रही हैं और तकरीबन आधे घंटे तक रहेंगी। वो बंगले के हर एक हिस्से को देखेंगे, खासकर उनका जो फोकस होगा वो उस हिस्से पर होगा। ये जो पीछे के तीन कमरों का हिस्सा आप देख रहे हैं, जहां पर अमिताभ बच्चन बचपन में अपने परिवार वालों के साथ यहाँ रहते थे और जिस बंगले से अमिताभ बच्चन का उनके परिवार का खासा रिश्ता रहा है, गहरा लगाव रहा है। यूपी की गवर्नर आनंदीबेन पटेल आज संगम नगरी Prayagraj में हैं। यहाँ उन्हें वैसे तो कई कार्यक्रमों में शामिल होना है, लेकिन शाम पाँच बजे वो उस बंगले को देखने आएंगी जिसमें सदी के महानायक कहे जाने वाले फिल्म स्टार अमिताभ बच्चन का बचपन गुजरा था। अमिताभ बच्चन ने अपने बचपन के कई साल Prayagraj के इसी बंगले में बिताए थे। वो पिता हरिवंश राय बच्चन समेत परिवार के दूसरे सदस्यों के साथ इसी बंगले में रहते थे। इस बंगले से उनका खासा लगाव है। आज भी तमाम इंटरव्यू में, तमाम राइटअप में अमिताभ बच्चन इस बंगले का जिक्र करते रहते हैं। Prayagraj के सिविल लाइंस इलाके के क्लाइव रोड का ये बंगला नंबर आठ है। पूर्व सांसद श्री शंकर तिवारी का ये बंगला है। अमिताभ बच्चन बचपन में अपने पिता हरिवंश राय बच्चन के साथ इस बंगले में किराए पर रहते थे और अमिताभ बच्चन का इस बंगले से कितना लगाव है उस बारे में ऐसे ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब वो Prayagraj में लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे तब उन्होंने इस बंगले में कई बार आए थे, उसे उन्होंने फिर से देखा था और इस बंगले को खरीदने की इच्छा जताई थी, लेकिन जो बंगले के मालिक हैं उन्होंने मना कर दिया था। अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन अपनी पत्नी ऐश्वर्या राय और बेटी आराध्या के साथ कुछ दिनों पहले Prayagraj आए थे, तब भी वो बाहर से आकर काफी देर तक इस बंगले को निहार रहे थे। इसके साथ साथ तमाम दूसरी हस्तियां जो Prayagraj आती हैं वो इस बंगले को देखती हैं, उसे निहारती हैं। तो तमाम यादें अमिताभ बच्चन की, उनके परिवार की इस बंगले के साथ जुड़ी हुई हैं और यहाँ पर खूबसूरत फूल लगाए जाते हैं और इसे फूलों वाला बंगला भी कहा जाता है। तो गवर्नर आनंदीबेन पटेल शाम करीब पाँच बजे यहाँ पर आएंगी। हालांकि ये बंगला इन दिनों बंद रहता है, लेकिन गवर्नर के आगमन के मद्देनजर इसे खुलवाया गया है। यहाँ साफ सफाई के इंतजाम किए गए हैं। आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स भी यहाँ पर तैनात की गई है। हालांकि गवर्नर आनंदीबेन पटेल इस बंगले में क्यों आ रही हैं, वो इसे क्यों देखना चाहती हैं और तकरीबन आधे घंटे का वक्त क्यों बिताएंगी, इस बारे में बहुत साफ नहीं है। लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि अमिताभ बच्चन के नाम पर इन दिनों सियासत भी चल रही है। पिछले दिनों पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अमिताभ बच्चन को भारत रत्न दिए जाने की मांग की थी, तो उम्मीद ये जताई जा रही है, कयास ये लगाए जा रहे हैं कि Uttar Pradesh सरकार भी जल्द ही इस बंगले को लेकर कोई इनिशिएटिव ले सकती है, इस बंगले को अधिग्रहित कर सकती है, उसे खरीद सकती है और अमिताभ बच्चन को तोहफे के तौर पर दे सकती है या फिर कोई स्मारक उनकी याद में बना सकती है। तो गवर्नर आनंदीबेन पटेल का जो अमिताभ बच्चन को बंगला देखने का जो कार्यक्रम है उसे लेकर चर्चाओं का बाजार भी गर्म है। अब देखने वाली बात यह होगी कि शाम को जब गवर्नर आनंदीबेन पटेल यहाँ आती हैं तो वो क्या कुछ कहती हैं या कोई बड़े घोषणा भी करती हैं, कोई ऐलान भी करती हैं क्या। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, Prayagraj.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।